नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ मौर्य साम्राज्य और इसके पहले की वीडियो में मैंने ईरानी तथा यूनानी आक्रमण कंप्लीट करा दिया था। तो मगध वंश में मैंने आपको हर्यक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश कंप्लीट करा दिया था और नंद वंश के समय जो ईरानी तथा यूनानी आक्रमण हुए थे उनको भी मैंने कंप्लीट करा दिया था। तो आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ मौर्य साम्राज्य। तो आइए देख लेते हैं मौर्य साम्राज्य। तो मौर्य कौन थे, इनकी उत्पत्ति कहाँ से हुई थी, इसको लेकर इतिहासकारों में बहुत ज़्यादा मतभेद है। तो मौर्यों की उत्पत्ति के संबंध में तीन विचारधाराएं दी गई हैं। कोई कहता है कि मौर्य पारसी थे, तो कोई कहता है शूद्र थे, तो कोई कहता है कि क्षत्रिय थे। तो आइए देखते हैं कि किसके अनुसार क्या कहा गया है। डॉक्टर बी स्पूनर का विचार है कि मौर्य पारसी थे। अब ऐसा इन्होंने क्यों कहा है? क्योंकि चंद्रगुप्त काल का भारत और फारस की जो सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक स्थिति थी उनमें कुछ समानताएं पाई गई, इसीलिए डॉक्टर बी स्पूनर का विचार था कि मौर्य पारसी ही रहे होंगे। दूसरा, रतन गर्भ द्वारा रचित विष्णु पुराण की टीका में लिखा गया है कि चंद्रगुप्त का जन्म नंद राजा की पत्नी मूरा से हुआ था, इसीलिए उसकी उपाधि मौर्य हुई और नंद वंश के राजा शूद्र थे, तो इसीलिए मौर्यों को भी शूद्र कहा गया। वहीं महावंश के अनुसार कहा गया कि चंद्रगुप्त मौर्य नामक क्षत्रिय जाति का था। हेमचंद्र द्वारा रचित परिशिष्ट पर्वन के अनुसार बताया गया कि चंद्रगुप्त मयूर सरदार की पुत्री का पुत्र था। वहीं पुड़ियाश्रव कथाकोश के द्वारा बताया गया कि मौर्य क्षत्रिय थे। पुड़ियाश्रव कथाकोश के रचयिता रामचंद्र थे और इन्होंने मौर्यों को क्षत्रिय कहा था। तो आइए इसके बाद हम देख लेते हैं मौर्य वंश। मौर्य वंश ने 322 ईसा पूर्व से एक ईसा पूर्व तक शासन किया था। तो किस प्रकार से मगध का उत्कर्ष हुआ था, मगध में विभिन्न प्रकार के राजनीतिक परिवर्तन हुए थे और जिसके परिणाम स्वरूप कई राजवंशों का उदय हुआ था, जिनमें हर्यक, शिशुनाग और नंद वंश हम लोग पढ़ चुके हैं। और नंद वंश के पतन के बाद कौन से वंश की स्थापना हुई? मौर्य वंश की स्थापना हुई, जिसको हम आज पढ़ रहे हैं। तो मौर्य वंश के जो संस्थापक थे वो चंद्रगुप्त मौर्य थे और इसके अंतिम राजा बृहद्रथ थे। तो मौर्य वंश में इन शासकों ने शासन किया। ये कुछ प्रमुख शासक हैं, शासक तो बहुत सारे हैं लेकिन कुछ प्रमुख शासक ये हैं: चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक, कुणाल और बृहद्रथ।
तो इस मौर्य वंश की जानकारी के स्रोत क्या थे, हमें कहाँ से मौर्य वंश के बारे में जानकारी प्राप्त हुई, तो उनके बारे में पहले देख लेते हैं हम। तो कुछ साहित्यिक स्रोत थे तो कुछ पुरातात्विक स्रोत थे। साहित्यिक स्रोतों में अर्थशास्त्र, इंडिका, पुराण, मुद्रा राक्षस और कुछ बौद्ध धर्म, बौद्ध ग्रंथ थे, कुछ जैन ग्रंथ थे। पुरातात्विक स्रोतों में अशोक के अभिलेख, भवन, स्तूप, गुफा, मृदभांड, जूनागढ़ अभिलेख, इन सब अभिलेखों से, इन सब पुरातात्विक स्रोतों से जानकारी प्राप्त हुई। तो आइए देख लेते हैं एक एक करके इन स्रोतों को। सबसे पहले हम साहित्यिक स्रोतों को देख लेते हैं। साहित्यिक स्रोतों में जो सबसे पहला स्रोत था वो था अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र की रचना किसने की है? चाणक्य ने। चाणक्य को हम और नामों से भी जानते हैं, कौटिल्य और विष्णुगुप्त। ठीक है, तो जो अर्थशास्त्र पुस्तक है वो राजनीतिक विषय पर आधारित है, जिसमें राजा के द्वारा चलाए गए प्रशासन के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। इसके अलावा सप्तांग सिद्धांत, राजा के सात कार्यों की भी जानकारी हमें इस पुस्तक से मिलती है और इन्हीं सप्तांग सिद्धांत के आधार पर ही अर्थशास्त्र को राजनीति विषय की सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक कहा जाता है। चंद्रगुप्त के शासनकाल की राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक स्थिति की जानकारी हमें इसी अर्थशास्त्र से ही प्राप्त होती है। दूसरा जो स्रोत है वो है इंडिका, और इंडिका की रचना किसने की है? मेगस्थनीज ने। मेगस्थनीज एक यूनानी यात्री था जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहता था। अब चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहता था तो जाहिर है चंद्रगुप्त मौर्य के प्रशासन, शासन सबकी जानकारी प्रदान करेगा। ठीक है, तो इंडिका से भी हमें काफी सारी जानकारी प्राप्त हुई मौर्य वंश के बारे में। तीसरा स्रोत है पुराण। पुराणों से मौर्य वंशीय राजाओं के नाम व उनसे संबंधित घटनाओं का वर्णन मिला है। चौथा स्रोत है मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस की रचना विशाख दत्त ने की है और मुद्रा राक्षस में बताया गया है कि चाणक्य और चंद्रगुप्त ने मिलकर किस तरीके से नंद वंश का पतन करके मौर्य वंश साम्राज्य की स्थापना की, किस तरीके से चंद्रगुप्त और चाणक्य ने योजनाएँ बनाई और किस प्रकार से उनको सफलता प्राप्त हुई। तो मुद्रा राक्षस से भी मौर्य वंश के बारे में काफी जानकारी प्राप्त होती है। वही कुछ बौद्ध और जैन ग्रंथ भी हैं, जैसे दीपवंश और महावंश में बताया गया है कि अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र और अपनी पुत्री संघमित्रा को लंका भेजा और लंका बौद्ध धर्म का सबसे प्रमुख केंद्र बन गया।
तो दीपवंश और महावंश से भी मौर्य वंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो ये तो थे साहित्यिक स्रोत। अब कुछ पुरातात्विक स्रोत भी हैं, जैसे पुरातात्विक स्रोत में जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है अभिलेख। तो अशोक के अभिलेखों से मौर्य और अशोक के प्रशासन की जानकारी प्राप्त होती है। वहीं दूसरा मृदभांड, मृदभांड यानी कि मिट्टी के बर्तन, मृदभांडों से उस समय की कला, धार्मिक स्थिति, सामाजिक स्थिति और आर्थिक स्थिति के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो ये तो थे कुछ साहित्यिक स्रोत और कुछ पुरातात्विक स्रोत। और इसके बाद हम पढ़ते हैं मौर्य वंश के राजाओं के बारे में। तो सबसे पहला जो राजा है वो कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य, जिसने मौर्य वंश की स्थापना की। चंद्रगुप्त मौर्य ने 322 ईसा पूर्व से दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व तक शासन किया। इसने नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद को पराजित करके मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु कौन थे? चाणक्य थे। और चाणक्य की सहायता से ही चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद शासक धनानंद को हराया था। तो कूटनीति किसकी थी? सारी की सारी चाणक्य की थी, ठीक है, क्योंकि चाणक्य धनानंद के दरबार में रहा करता था, लेकिन धनानंद ने चाणक्य को अपमानित करके बाहर कर दिया था। तब से चाणक्य ने अपने अपमान का बदला लेने का सोचा था और उसने अपना बदला कब पूरा किया? चंद्रगुप्त मौर्य को गद्दी पर बैठाकर। तो अपने अपमान का बदला चाणक्य ने ले लिया और चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को राजनीतिक शिक्षा प्रदान करके मौर्य वंश का राजा बना दिया। तो आइए जान लेते हैं फिर चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो ब्राह्मण साहित्य के अनुसार बताया गया है कि चंद्रगुप्त मौर्य शूद्र था। वहीं जैन और बौद्ध ग्रंथ के अनुसार बताया गया है कि चंद्रगुप्त मौर्य क्षत्रिय था। वहीं यूनानी साहित्य के अनुसार बताया गया है कि चंद्रगुप्त मौर्य पारसी था। तो आइए देख लेते हैं कि किसके अनुसार क्या कहा गया है। ब्राह्मण साहित्य के अनुसार कहा गया है कि चंद्रगुप्त मौर्य नंद राजा की शूद्र पत्नी से उत्पन्न था, ठीक है, यानी कि शूद्र बताया गया है। वहीं बौद्ध साहित्य के अनुसार बताया गया है कि चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य नगर के राजा का पुत्र था, लेकिन जब ये अपनी माँ के गर्भ में था तब मौर्य नगर के राजा की मृत्यु हो चुकी थी।
तब इसकी माँ अपने भाइयों के पास पाटलिपुत्र पहुँची और वहीं इसकी माँ ने एक बच्चे को जन्म दिया और वही बच्चा कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। तो पाटलिपुत्र में इसकी माँ ने इसे जन्म दिया और इसे मवेशी शाला के निकट फेंक दिया था, जहाँ चंद्र नामक वृषभ ने इस बच्चे की रक्षा की और जिसके कारण उसी चंद्र के नाम पर इस बच्चे का नाम चंद्रगुप्त मौर्य पड़ा। तो बौद्ध साहित्य के अनुसार ये बताया गया है, ठीक है, कि मौर्य नगर के राजा का पुत्र था। तो कहा जाता है कि एक बार चंद्रगुप्त मौर्य बचपन में ही खेल खेल रहा था और उस खेल में वो राजा बना हुआ था और अन्य बालकों को वो अधिकारी नियुक्त कर रहा था और वास्तविक राजा के समान वो न्याय भी कर रहा था। उसी समय चाणक्य वहाँ से गुजर रहा था और उसने जब ये सारी चीज़ें देखी तो वो काफ़ी प्रभावित हुआ इस बालक से और अपने अपमान का प्रतिशोध लेने के लिए इस बालक को चाणक्य ने खरीद लिया और उसे सभी प्रकार की शिक्षाएँ प्रदान करके मौर्य वंश की स्थापना कर दी। ठीक है, तो ये बताया गया था बौद्ध साहित्य के अनुसार। वहीं जैन साहित्य के अनुसार भी कुछ बताया गया था कि चंद्रगुप्त मयूर के सरदारों का पुत्र था। एक बार चंद्रगुप्त बालकों के साथ राजक्रीड़ा कर रहा था और चाणक्य ने उसकी परीक्षा लेने के लिए उससे कुछ भेंट मांगी। तब उस बालक ने गायों की ओर संकेत करते हुए कहा कि इन्हें ले जाओ, तुम्हें कोई भी नहीं रोकेगा। और तब चाणक्य इस बालक से काफी प्रभावित हुआ और इस बालक को अपने साथ ले चला गया। ठीक है, तो ये बताया गया था जैन साहित्य के अनुसार। वहीं यूनानी साहित्य के अनुसार भी कुछ बताया गया था। विलियम जोन्स ने सैंड्रोकोटस की पहचान मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य से की। ठीक है, एरियन और प्लूटार्क चंद्रगुप्त मौर्य को एंड्रोकोटस से संबोधित करते हैं, वहीं जस्टिन सैंड्रोकोटस से संबंधित करते हैं। इसके बाद हम चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य देख लेते हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने इतने विशाल साम्राज्य की स्थापना की थी कि पश्चिम में ईरान के बाद अफगानिस्तान सीमा से लेकर बंगाल सीमा तक, उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में कर्नाटक तक मौर्य वंश स्थापित हुआ। इतने विशाल साम्राज्य को स्थापित करने का श्रेय किसको जाता है? चंद्रगुप्त मौर्य को। इसने संपूर्ण भारत को एकत्र करने का प्रयास किया था। तो आइए देख लेते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने किस तरीके से इतने विशाल साम्राज्य की स्थापना की थी। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने बहुत सारे युद्ध किए थे और उन युद्धों में विजय होने के बाद उसने अपने साम्राज्य का विस्तार किया था। तो उनका जो पहला युद्ध था वो था मगध पर आक्रमण।
तो चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य ने एक शक्तिशाली सेना तैयार की और मगध के ग्रामों व नगरों को विजित करना शुरू कर दिया। लेकिन वहाँ के लोगों ने चंद्रगुप्त मौर्य की सेना को घेर कर उनकी सेना का विनाश कर दिया। किसी तरीके से चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य भागने में सफल हुए, वह अपना भेष बदलकर एक घर में रुक गए। जिस घर में वो लोग रुके थे, उस घर की गृह स्वामिनी अपने बच्चे को खाना खिला रही थी और बच्चा रोटी के बीच के भाग को खा रहा था, जिससे उसका मुँह जल गया। तब उस घर की गृह स्वामिनी अपने बच्चे को कहती है कि तुम्हारा ये कार्य चंद्रगुप्त मौर्य के समान है। यानी कि जिस प्रकार चंद्रगुप्त मौर्य ने सीमा प्रांतों को अपने अधिकार में लिए बिना ही क्या किया, मध्य के भाग पर आक्रमण कर दिया था, मगध पर आक्रमण कर दिया था, उसी तरह की गलती तुम भी कर रहे हो। ये सारी बातें चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य सुन रहे थे। चंद्रगुप्त मौर्य को अपनी भूल का अनुभव हुआ और उसने अपनी योजना में परिवर्तित किया और फिर उसने एक नई योजना बनाई पंजाब पर आक्रमण करने की। तो मगध पर आक्रमण किया, लेकिन उसे सफलता प्राप्त नहीं हो पाई थी और अब दोबारा वो कहाँ पे आक्रमण करने की योजना बनाता है? पंजाब पर। अब पंजाब पर यूनानियों का अधिकार था, क्योंकि इससे पहले मैंने आप लोग को बताया था कि ईरानी और यूनानी आक्रमण हुए थे। जब सिकंदर आया था तो उसने पंजाब के राजा पोरस को हराकर पंजाब पर अधिकार कर लिया था। तो पंजाब पर यूनानियों का अधिकार था, ठीक है। तो अगर अब चंद्रगुप्त मौर्य को पंजाब पर अधिकार करना है तो उसके लिए क्या आवश्यक है? पहले यूनानियों का वहाँ से निष्कासन आवश्यक है। पहले वो यूनानियों को वहाँ से निकालेंगे तब वहाँ पर अधिकार कर पाएँगे। तो चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनी योजना बनाई और युद्ध में सफलता प्राप्त करने के लिए उसने क्या किया? धन, सेना, जनमत व राजकीय मैत्री की ओर ध्यान देना शुरू किया। धन प्राप्ति हेतु उसने प्रयास किया। उसने विंध्याचल वनों में जाकर धन एकत्र किया। इसके बाद स्थानीय निवासियों को इन्होंने सेना में भर्ती की और मुद्रा राक्षस से ज्ञात होता है कि चाणक्य ने हिमालय के एक राज्य के पर्वतक नामक राजा से मैत्री संधि की थी, ठीक है। और इसके बाद चाणक्य ने यूनानी शासन के विरुद्ध उन राज्यों को भड़काया जो सिकंदर से परास्त होने के बाद अधीनता स्वीकार कर नहीं कर रहे थे। तो इस तरीके से चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य ने धन एकत्र किया, सेना एकत्र की और अन्य राज्यों से मित्रता की और जनमत का सहयोग भी प्राप्त कर लिया। और इस सब के बाद वो करते हैं पंजाब पर आक्रमण और पंजाब पर अधिकार कर लेते हैं। पंजाब पर अधिकार करने के बाद चंद्रगुप्त मौर्य फिर से मगध पर आक्रमण करता है। चाणक्य ने मगध का आधा साम्राज्य पर्वतक नामक राजा को देने का वचन देकर उस राजा की भी सहायता ले लेते हैं इस युद्ध में। तो इस युद्ध में चंद्रगुप्त मौर्य पर्वतक की सहायता से घनानंद को पराजित कर देता है और इसके बाद वो पर्वतक राजा को भी विष कन्या की सहायता से मार देता है। तो ना तो चंद्रगुप्त मौर्य का आधा साम्राज्य मगध का जाता है और ना ही पर्वतक जीवित रहता है। तो मगध पर उसने पुनः आक्रमण किया और मगध पर अधिकार भी कर लिया। मगध पर अधिकार करने के बाद उसका युद्ध होता है सेल्यूकस से। सेल्यूकस जो सिकंदर का सेनापति था। जब सिकंदर भारत आया था और उसने भारत के क्षेत्रों को जीता था, तो उन क्षेत्रों को जीत कर जब वो वापस गया था यूनान, तो जीते हुए क्षेत्र को वो सेल्यूकस निकेटर को दे गया था। तो यानी कि भारत के जो विजित क्षेत्र थे सिकंदर के द्वारा, उन क्षेत्रों पर कौन राजा हुआ था अभी? सेल्यूकस निकेटर अधिकार किया हुआ था। तो अब चंद्रगुप्त मौर्य का युद्ध किसके साथ होगा? सिकंदर के साथ तो होगा नहीं, जो उस क्षेत्र में बैठा है उसके साथ होगा, यानी कि सेल्यूकस निकेटर के साथ होगा। तो सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच में लड़ाई हुई और इस युद्ध में सेल्यूकस पराजित हुआ। पराजित होने के बाद चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस के बीच में एक संधि हुई और उस संधि के अनुसार मैगस्थनीज जो राजदूत के रूप में सेल्यूकस के दरबार में रहता था, अब वो किसके दरबार में रहेगा? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहेगा। इसके अलावा 500 हाथी चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को दिए और बदले में सेल्यूकस ने हेरात, काबुल, कंधार और मकरान के क्षेत्र चंद्रगुप्त मौर्य को दिए। इसके अलावा सेल्यूकस ने अपनी पुत्री हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से कर दिया। इसके बाद जो संपूर्ण साम्राज्य था मगध का, वो पूरा का पूरा चंद्रगुप्त मौर्य के अधीन हो गया और आगे चलकर दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में श्रवण बेलगोला में चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु हो जाती है और इसके बाद जो अगला शासक बनता है वो बनता है बिंदुसार। तो इसी के साथ मैं अपनी वीडियो समाप्त करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.